आप देखे हो लोगों में उस्साहे और मैं सुमस्ता हूं यह चुनाव जो है फईदबाद की जंता लड़ रही है और उनके अंदर जो प्यार है कि किस तरीके से बात्रेंदा पार्टी को विफुलकोल को यहां से जिताना है और एक एहत्यासिक जीत जो है अरे अना के अंदर कि आप लोगों के बीच जा रहे है क्या-क्या मुख्या समस्याइं लोग आज यहां समस्याओं की बात निकरें उन्हें पता है कि विफुलकोल को जिता देंगे भारतियंता पार्टी की सरकार बनेगी समस्याओं के लिए कहना नीप पड़ेगा उनका निदान हो जाए पू लुए और चाली सटार प्रचार जो है यहां पर ड्यूटी लगाई गई प्रदेश के अंदर उस रैली का असर कहां कहां तक पूंचे लिए के मोदी जी की रैलियों का असर बहुत जबर्दस जाएगा लोग आतुर है अपने नेता को सुनने के लिए और मैं समझता हूं कि बहुत अच्छा परवाफ इन दोनों रैलियों से आपके विदानसभा शेतर में जैसा कि अभी आपने बताया हमीशा की रैलिये तो इसके बार करेंगे उसके कारेकरताओं का एक मिटिंग लेंगे और यह बहुत ही त्यासिक और अच्छी रैली और एक परभाफ शाली रैली फईदबात कि बहुत अच्छा कर देंगे विपल गोईल जी तो वैसी बहुत अच्छे बहुत नाइस है तो उद्री की तरफ आपका मूर है चुनावी महौल आचुका है और आशा करते हैं बाकियों वह जीतेंगे और यहां से उन्हें ही विजईई बनाएंगे चुनावी महौल तो बीजेपी ही है और जब से अब मोदी जी आया है तो पूरा बीजेपी को ही सपोर्ट है हमारा भी और मुझे लगता है यहां के सभी लोगों का लस जो भी बीजेपी प्रतियाशी यहां से विपल गोईल जी खड़े हुए है वो भी हमें यह पता है अच्छा रहा है तो हम चाहेंगे के दुबारा वो आए और हमारी यहां पे तरक्की प्लस साफ सफाई जो सबसे ज़्यादा जरूरी है जो बीजेपी का में मोटो भी है वो होना चाहिए